हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to Priyanka kitchen studio. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी सर्दियों में खाए जाने वाली गर्मा गर्म एकदम जो निमोने की सब्ज़ी होती है ना वो, और बिल्कुल देसी स्टाइल में और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार आप इस तरीके से बना के ट्राई कीजिएगा और बिल्कुल ही अलग तरीके से बनेगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और यकीन मानिए घर में सबको बहुत पसंद आएगी। तो इसको बनाना एक बिल्कुल ही अलग तरीके से बना रही हूँ मैं, तो उसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे पहले देखिए निमोने के लिए तो ले, ले लेना है यहाँ पे मुझे मटर। तो मैंने मटर ले ली है, ये फ्रेश मटर है। अब इसको हमें पीस लेना है। तो यहाँ पे क्या करना है ना, हमें इसे बिल्कुल भी फाइन सा पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का दरदरा रखना चाहिए। थोड़े बहुत बड़े-बड़े से मटर के दाने भी इसमें रहने चाहिए। तो इस तरीके से हमें इसका पेस्ट बना के तैयार करना है। तो आप इसे पल्स मोड पे दो से तीन बार चला लीजिएगा, जिससे ये बिल्कुल इस तरह से पिस के तैयार हो जाएगा। तो ये मटर तो अब पिस गया है। अब इसी जार में हम अपना मसाला भी पीस लेते हैं। तो डाल दिया अदरक का छोटा सा टुकड़ा, तीन हरी मिर्च डाल दी है, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए और एक मीडियम साइज़ का प्याज डाल दीजिए। गरम मसालों में यहाँ पे डाल देंगे लौंग, यहाँ पे डाल दिया काली मिर्च लगभग चार से पाँच दाने, एक बड़ी इलायची ले लेंगे, इसको भी डाल देते हैं इसमें, और यहाँ पे दालचीनी का एक टुकड़ा ले लिया है। पानी डाल के इसका पेस्ट बना लेंगे। तो ये मसाला बन गया है। और हाँ, यहाँ पे आप हरी मिर्च ही यूज़ कीजिएगा, मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसके हरेपन के लिए और इसके स्वाद को और बेहतर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले ली है काफ़ी सारी धनिया की पत्ती। तो लगभग एक कटोरी मैंने धनिया की पत्ती ले ली है और इसमें मैंने आधा टमाटर डाल के इसका भी पेस्ट बना लिया है और आधे टमाटर को हम साइड में रखे हैं। अब इस सब्ज़ी को हम बनाएंगे लोहे की कढ़ाई में और इसमें सरसों का तेल डाल के ये जो बरी होती है ना, इसे हम फ्राई कर लेंगे। ये अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा, इस टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल ऑथेंटिक और देसी तरीका यही होता है। तो इसमें बरी डाल के इसको पहले हल्का सा फ्राई करके निकाल लेंगे। अब इसी सरसों के तेल में हम डाल देंगे छोटा सा एक लहसुन का टुकड़ा, जिसको कि मैंने बारीक काट लिया है। आप यहाँ पे लहसुन की जगह पे हींग भी यूज़ कर सकते हैं। और सबसे पहले जो हमने मटर को पीस के रखी है ना, उस मटर को हमें भून लेना है। तो मटर को मीडियम फ्लेम पर आपको अच्छे से भूनना है। तब तक इसको फ्राई करेंगे जब तक कि इसमें से जो इसका मॉइस्चर है वो ना कम हो जाए। तो लगभग चार से पाँच मिनट में इसका मॉइस्चर जो है वो कम हो जाएगा और जैसे जैसे आपकी मटर भुनेगी ना, वो हल्की सी दरदरी सी होने लगेगी और थोड़ी थोड़ी भुरभुरी आपको नज़र आने लगेगी। तो यहाँ पे देखिए मटर का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है, हल्का ब्राउन हो गया है, थोड़ा सा ये अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ।
एक बार आप इस तरीके से बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत मज़ेदार बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। तो मटर निकालने के बाद फिर से इसमें डाल देते हैं सरसों का तेल, दो से तीन चम्मच। गरम मसालों में तेज पत्ता डाल दीजिए, एक यहाँ पे छोटा चम्मच डाल दीजिए ज़ीरा का। जैसे ही ये चटक जाए, इसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया इसमें आलू। तो मैंने नए आलू लिए हैं, जो छोटे वाले आलू आजकल आ रहे हैं मार्केट में, वही मैंने यहाँ पे तीन से चार ले लिए हैं, जिसको कि मैंने काट लिया है इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में। अब बिल्कुल इसको अच्छे से सुनहरा हमें फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पे मैं यहाँ पे देखिए हरी वाली जो प्याज होती है ना, उसका थोड़ा सा टुकड़ा डाल दे रही हूँ। मतलब छोटा सा समझ जाइए आप, सिर्फ एक से दो हरी प्याज लिए मैंने, उसका हरा वाला जो पोर्शन होता है वो काट के मैंने डाल दिया है। इसको शुरुआत में इसलिए नहीं डालेंगे ना, क्योंकि इसमें क्या होगा कि जो प्याज है वो तेल के साथ ज़्यादा पक जाएगी, तो हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, इसलिए मैंने आलू के बाद इसे प्याज को यहाँ पे डाला है। अब आलू हमारे देखिए फ्राई हो गए हैं, हल्के से सिकुड़ गए हैं, हल्के से थोड़े से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब यहाँ पे जो मसाला पीस के रखा था प्याज अदरक लहसुन का, वो डाल देंगे। और यहाँ पे बेसिक मसाले जैसे धनिया पाउडर डाल दिया मैंने लगभग ढाई टीस्पून, हाफ टी स्पून यहाँ पे ज़ीरा पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर डाल दी है वन टीस्पून, और यहाँ पे सब्ज़ी मसाला डाल दिया है हाफ टी स्पून। इन सारी चीज़ों को भी मिक्स कर लीजिए और इसे भी भून लीजिए। अभी ये इस स्टेज पे हम नमक नहीं ऐड कर रहे हैं। मसाले को बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको भुनना है, जिससे मसालों का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। यहाँ पे देखिए मसाला बिल्कुल भुन के तैयार हो गया और कलर बिल्कुल चेंज हो गया है मसालों का, बिल्कुल अच्छे से ब्राउन कलर आ गया है। तो ये मसाला हमारा भुन के बिल्कुल रेडी है। अब क्या करना है आपको, जो मटर पीस के रखी थी ना, मटर भून के जो रखी थी वो डाल देंगे, और जो धनिया और टमाटर पीस के रखा था वो भी हमें इसी स्टेज पे डाल देना है। इन सारी चीज़ों को भी अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको इसे ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, सिर्फ आपको एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पर आपको इसे भूनना है। तो मैं इसे फिर से थोड़ी देर के लिए ढक दूंगी और एक से दो मिनट के लिए ही सिर्फ इसे हम भून के तैयार करेंगे। उससे पहले इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं स्वाद के हिसाब से। नमक मैं इसलिए अभी ऐड कर रही हूँ जिससे कि अंदाज़ा रहेगा कि कितनी क्वांटिटी में इसमें नमक ऐड करना है। तो नमक ऐड करने के बाद फिर से इसे मैंने ढक दिया और इसे मैं दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लूँगी, जिससे कि देखिए इस तरह से इसका कलर आ जाएगा। बहुत शानदार इसका कलर आया है। अब ये बिल्कुल बन के तैयार है। अब आपको सिर्फ इसमें ग्रेवी लगानी है। तो ग्रेवी इसमें मैंने लगभग डाल दी है एक गिलास के करीब पानी। ग्रेवी आप अपने हिसाब से थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये जो रेसिपी होती है ना, इसको चावल के साथ ही खाया जाता है UP बिहार में, तो इसके लिए थोड़ी सी ग्रेवी आप उस हिसाब से लगाइएगा। अब यहाँ ऊपर से डाल देंगे जो हमने बरियाँ फ्राई करके रखी थी ना, वो बरी डाल देंगे। और जो आधा टमाटर हमने रखा था उसको मैंने चार पीसेस में डाल दिया है काट के इस तरह से।
आप चाहे अगर आपको टमाटर का टेस्ट इस तरह से पसंद नहीं है ना तो आप इसको पीस भी सकते हैं और इसे हम अच्छे से पका लेंगे जब तक कि हमारे जो आलू है वो ना पक जाए। तो लगभग तीन से चार मिनट के बाद लो फ्लेम पर ये बिल्कुल बन के रेडी हो गया है। देखने में कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है, ऑयल भी अच्छे से सेपरेट हो गया है, मज़ेदार सा बन के बिल्कुल तैयार हुआ है और कलर कितना अच्छा आया है। एक बार इस तरीके से बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए आलू जो हमने डाले थे वो भी बिल्कुल अच्छे से पक गए हैं। तो ये हमारा मटर का निमोना बनके बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से तैयार है। इसको मैं सर्व कर ले रही हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग को पसंद आया ना तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड में बेल आइकन दिया हुआ है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए जिससे आप लोगों को सारी नोटिफिकेशन मिलेगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।